दोस्तों, हमने अपने चैनल पर बहुत सारी Rugged smart watch का टेस्ट किया है। मतलब इतने अच्छे अच्छे तरीके से हमने उनको टेस्ट किया है कि पता लग जाता है भाई वो रगेड है या फिर नहीं है। और ज़्यादातर ना बजट में जो Rugged smart watch आती है, वो भाई सिर्फ़ नाम की रगेड होती है, सिर्फ़ दिखने में रगेड जैसी रहती है। लेकिन फीचर वाइज अगर बात करें ना तो आज की वीडियो में हम एक ऐसी smart watch के बारे में बात करें जो एक true sense rugged smart watch है। फीचर यहाँ पर आपको Rugged smart watch में जो होने चाहिए वो सारे मिल रहे हैं। और ये है Fire-Boltt की EXPEDITION. इस वॉच में आपको यहाँ पर इन बिल्ड जीपीएस दिया हुआ है। ये I think Fire-Boltt की पहली smart watch होगी जो इन बिल्ड जीपीएस के साथ आती है। लेकिन सरप्राइजिंग चीज है कि इस वॉच का प्राइस सिर्फ दो हजार रुपए है। अब आपको पता होगा भाई इनबिल्ट जीपीएस वाली स्मार्ट वॉचेस ज्यादातर तीन चार पांच हजार रुपए से शुरू होती हैं। यहाँ पर भाई इस वॉच में आपको इनबिल्ट जीपीएस मिल रहा है, Rugged smart watch है। तो कैसी smart watch है सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि इस वॉच को जैसा आप देखते हो मैंने यहाँ पर पहना हुआ है, काफी अच्छे दिखने वाली smart watch भी है। तो कैसी है ये वीडियो देखकर आपको पता लग जाएगा। तो बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं इसकी Unboxing से। लेकिन वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक कर देना और इस तरह का कॉन्टेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो ये रहे भाई fire boltt expedition smart watch के बॉक्स। और मेरे पास यहाँ पर ये दो वेरिएंट में, एक यहाँ पर थोड़ा सा ऑरेंज और ब्लैक कलर है, थोड़ा सा ट्रेंडी टाइप का है, और दूसरा यहाँ पर बेज कलर है। दिखने में वैसे ये भी सही लग रही है, लेकिन मुझे पर्सनली यही सही लग रही थी, तो मैंने इसको ऑलरेडी अनबॉक्स कर लिया था और पहन भी लिया। देख सकते हो मैंने इसे पहना हुआ है, काफ़ी सही है। इसको हम क्लोजली देखेंगे, लेकिन ये वाला जो बॉक्स है जल्दी से ओपन कर लेते हैं। और सबसे पहले देख सकते हो भाई यहाँ पर वॉच के लुक है, उसके अलावा दिखा हुआ है यहाँ पर इन बिल्ट जीपीएस ट्रैकिंग। तो ये बहुत ही सही चीज़ है। आउटडोर Rugged smart watch है, 1.3 इंचेस का यहाँ पर सर्कुलर डिस्प्ले है, हाई रेज़ोल्यूशन डिस्प्ले है, तो यहाँ पर रेजोल्यूशन भी अच्छी खासी है। इसके बारे में थोड़ी देर में मैं बात करूँगा, लेकिन जल्दी से बॉक्स ओपन करके वॉच देख लेते हैं। और वॉच है, देख सकते हो भाई कुछ इस तरह से पैकेजिंग में आती है। वैसे अगर आपको कैसियो वाली स्मार्ट वॉचेस पसंद आती है ना, तो इस वॉच की जो लुक है ना, ये भी आपको भाई मुझे लगता है काफ़ी पसंद आएगी, क्योंकि वैसी ही दिखने वाली है। पूरी बिल्ड एकदम रगेड टाइप की है, काफ़ी बल्कि सी स्मार्ट वॉचेज रहती है कैसियो जैसी। और यहाँ पर देख सकते हो जो स्ट्रैप्स वगैरह है, लेकिन मैंने जैसे बताया भाई ऑरेंज वाली है ना, उसको मैं पहन कर यूज़ कर रहा था, तो उसकी लुक कुछ इस तरह से रहेगी। देखो इन दोनों कलर में पर्सनली मेरे को ये ऑरेंज वाली ज़्यादा अच्छी लग रही है, लेकिन हम इसको क्लोजली देखेंगे। बाकी बॉक्स के कॉन्टेंट के बारे में बात करें तो यहाँ पर ऑब्वियसली एक चार्जिंग केबल मिलती है, पोको कनेक्टर पिन वाली। आ, उसके अलावा यहाँ पर यूज़र मैनुअल रहते हैं और कुछ जैसे डॉक्यूमेंटेशन, सब्सक्रिप्शन प्लान, तो ये सब है। बाकी वॉच की तरफ आए तो आ, सबसे पहले इसके ऊपर एक स्टिकर सा लगा, तो वो मैं हटा देता हूँ। और जैसे बताया 1.3 इंचेस का सर्कुलर डिस्प्ले आपको यहाँ पर दिया हुआ है। और उसके अलावा यहाँ पूरी जो बॉडी है वो यहाँ पर वैसे पॉलीकार्बोनेट है, बहुत ही अच्छा खासा हार्ड प्लास्टिक है वैसे। लेकिन देख सकते हो यहाँ पर जो बटन्स आपको तीन मिलते हैं और ये मेटल के हैं। और ऊपर और नीचे वाला बटन देख सकते हो फंक्शन बटन है, लेकिन जो बीच वाला बटन है ना, ये एक रोटेटिंग क्राउन है। और ये जो रोटेटिंग क्राउन है ना, अगर आप सुन पाओ तो ऐसे क्लिक क्लिक की साउंड सी भी आती है, अच्छा खासा फील है। बाकी इसके जो स्ट्रैप्स हैं वो यहाँ पर सिलिकॉन स्ट्रैप्स हैं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बोलूँगा, थोड़े से ऐसे रगेड टाइप के ही जो इसके स्ट्रैप्स भी हैं। लेकिन एक चीज़ है कि ये जो स्ट्रैप्स है ना, ये रिप्लेसेबल स्ट्रैप्स नहीं है, सो I don't think यहाँ पर इनको आप रिप्लेस कर पाओगे। तो यहाँ पर अगर आपको स्ट्रैप्स चेंज करने होंगे तो वो पॉसिबल नहीं लग रहा। बाकी ये जो ऑरेंज और ब्लैक कलर में जो वॉच है जिसको मैं यूज़ कर रहा था, उसकी जो लुक है देख सकते हो ये कुछ इस तरह से रहती है। और पर्सनली ना मुझे इसकी लुक बहुत ही बढ़िया लगी है।
काफ़ी अच्छा खासा डिज़ाइन लग रहा है और जो ऑरेंज स्ट्रैप्स हैं वो भी देख सकते हो। ये जो कलर कॉम्बिनेशन है ऑरेंज ब्लैक का, ये वैसे भी अच्छा खासा जाता है एक साथ। बाकी पीछे की तरफ इसके जो heart rate sensor, S P O two sensor हैं, चार्जिंग पॉइंट है, calling smartwatch है तो स्पीकर ग्रिल वगैरह यहाँ पर मिलती है। बाकी rugged smartwatch है तो भाई इसका एक रगेड टेस्ट भी करने वाले हैं इस वीडियो में, तो उसके लिए पूरी वीडियो देखना। ओवरऑल लुक और डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही तगड़ी सी है। 2000 के प्राइस पॉइंट में अच्छी खासी दिखने वाली smartwatch है सर्कुलर, तो मुझे काफी सही लगी। आपको इन दोनों में से कौन सा कलर ज्यादा अच्छा लग रहा है वो आप कॉमेंट करके बताओ। लेकिन बात करें भाई इन वॉचेस के फीचर्स के बारे में जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है इनबिल्ट GPS की वजह से, और इस वाली वॉच को मैं ऑलरेडी यूज कर रहा था तो इसी में इसके फीचर मैं दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले तो इस वॉच में आपको यहाँ पर 1.39 इंच का सर्कुलर डिस्प्ले मिलता है और डिस्प्ले यहाँ पर बहुत ही शार्प है, 360 पिक्सल बाय 360 पिक्सल की रेजोल्यूशन है और ब्राइटनेस जो यहाँ पर है 500 निट्स की, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इंडोर आउटडोर में इतना इशू नहीं होगा। लेकिन मुझे इसका डिस्प्ले बहुत ही अच्छा लगा, काफी वाइब्रेंट है, कलर्स वगैरह भी काफी यहाँ पर जो पंचीस है। उसके बाद यहाँ पर इसमें आपको एक रोटेटिंग क्राउन मिलता है, जैसे मैंने बताया था, ऊपर से यहाँ पर ये इसकी स्क्रीन ऑन ऑफ होती है, बैक के लिए भी यही यूज कर सकते हो। बीच में रोटेटिंग क्राउन है, नीचे वाला एक शॉर्टकट बटन है जिससे डायरेक्टली आप एक्सरसाइज मोड में जा सकते हो। लेकिन यहाँ पर रोटेटिंग क्राउन को यहाँ पर अगर रोटेट करोगे तो इसके वॉच फेस चेंज हो जाते हैं और देख सकते हो बहुत अच्छे खासे यहाँ पर वॉच फेस भी है। मेरे को लगता है कि एक रगेड और जैसे एक्टिविटी वाली smartwatch के हिसाब से सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसकी स्क्रीन पर दिख जाएगी, तो मुझे ये वॉच फेस काफी बढ़िया लगा। बाकी इसके साथ जो इसकी ऐप है द फिट, उसमें भी आप यहाँ पर बहुत सारे जो वॉच फेस इंस्टॉल कर सकते हो या फिर अपनी कोई फोटो लगानी है तो वो भी पॉसिबल है। बाकी इसके यूआई की बात करें तो नीचे से ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल है, ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो क्विक टॉगल बटन्स हैं और यहाँ पर आप जो कॉलिंग का फीचर, ब्राइटनेस वगैरह सेट कर सकते हो और ब्राइटनेस वगैरह सही है। यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन है लेकिन इसको हम आगे देखेंगे। और यूआई में बोलूँगा कि यहाँ पर बहुत ही स्मूथ सा है, कोई यहाँ पर स्टटर लैग वगैरह नहीं दिख रहा मुझे। उसके अलावा यहाँ पर राइट से लेफ्ट की तरफ स्वाइप करोगे तो शॉर्टकट कार्ड है, तो सबसे पहले एक्टिविटी का ऑप्शन है और ये मेरे स्टेप्स काउंट है। देखो भाई Rugged smartwatch है जो कि ऑब्वियसली एक्टिविटी वगैरह के लिए यूज करते हैं, तो यहाँ पर जो एक्यूरेसी है वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है और मेरे हिसाब से ना यहाँ पर इसके जो स्टेप्स काउंट है उसकी जो एक्यूरेसी है मुझे सही लगी है, 95% के आसपास मैं एक्यूरेसी बोलूंगा। और यहीं पर स्वाइप करके आप नीचे जो हिस्ट्री वगैरह भी देख पाओगे, तो ये सही है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको वॉच के अंदर ही दिख रही है। और उसके अलावा स्वाइप करोगे तो यहाँ पर आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग का ऑप्शन है, हिस्ट्री वगैरह भी देख पाओगे, एस पी ओ टू का ऑप्शन है, तो ये भी सही है। इसको हम थोड़ी देर में चेक करेंगे डिटेल में। स्लीप ट्रैकिंग का ऑप्शन आपको मिलता है, यहाँ पर आपको जो वेदर इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी, सनसेट सनराइज, और नेक्स्ट यहाँ पर फाइव डेज का फोरकास्ट है। उसके बाद ए आई वॉइस का भी ऑप्शन है, तो यहाँ पर कॉलिंग वगैरह के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो इसको। उसके बाद मेन्यू एक्सेस करने के लिए यहाँ पर लेफ्ट से राइट की तरफ स्वाइप करोगे तो इसका जो मेन्यू है कुछ इस तरह से आ जाएगा लिस्ट स्टाइल में। लेकिन ये जो मेन्यू है अगर आपको चेंज करना है ना, बहुत सारे यहाँ पर स्टाइल आपको दिया है, तो उसके लिए सेटिंग में जाना होगा, डिस्प्ले में जाओगे और यहाँ पर आपको मेन्यू भी दिख जाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारे मेन्यू स्टाइल है अलग अलग, तो अपने हिसाब से चूज़ कर लो। लेकिन यहाँ पर जैसे इस मेन्यू में सबसे पहले activity, sleep, heart rate, phone call के ऑप्शन है, एक्सरसाइज है, और इस वॉच में आपको यहाँ पर 120 प्लस जो एक्सरसाइज मोड दिए हुए हैं। और जैसे भाई इस वॉच में इनबिल्ट GPS है, तो यहाँ पर एक्टिविटी वाइज कुछ जो ऑप्शंस हैं। तो GPS walking, GPS running, GPS cycling, GPS trail running, GPS on foot. तो ये भाई जीपीएस के कुछ जो स्पोर्ट्स मोड आपको मिलते हैं, किसी को भी आप यहाँ पर चालू करोगे तो यहाँ पर सर्चिंग फॉर जीपीएस है, उसमें यहाँ पर आप गोल वगैरह भी सेट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर मेरे को तीस मिनट के लिए जो यहाँ पर वर्कआउट करना है और स्टार्ट पे यहाँ पर टैप करोगे तो वैसे यहाँ पर जहाँ पर मैं बैठा हूँ ना तो ऑब्वियसली आपको आउटडोर में होना चाहिए, थोड़ा बेटर जीपीएस की जो सिग्नल वगैरह आ जाएंगे। तो मैं स्टार्ट पे यहाँ पर टैप करूँगा तो हमारी जो एक्टिविटी है वो चालू हो जाएगी। और, और जितनी भी इन्फॉर्मेशन रहेगी ना यहाँ पर वो आपको इसकी वॉच के स्क्रीन पर ही दिख जाएगी। तो कितना डिस्टेंस कवर किया, पेस, कैलोरी या फिर स्टेप्स काउंट। और हमने इसका भाई जीपीएस भी यहाँ पर जो टेस्ट किया था, और इसकी जो ऐप में भी जाकर आप जो भी जीपीएस वगैरह की इन्फॉर्मेशन देख पाओगे। जैसे यहाँ पर मैं इसकी ऐप में जाऊँ तो जो भी इन्फॉर्मेशन रहेगी, जैसे कहाँ पर आप गए, पूरा यहाँ पर जो मैप में आपको दिख जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर आपको नीचे भी इन्फॉर्मेशन दिख जाएगी, आपका हार्ट रेट कितना, आपका पेस वगैरह था, तो सारी इन्फॉर्मेशन इसकी ऐप में भी आप ट्रैक कर सकते हो। और इन बिल्ड जीपीएस भाई मतलब वॉच में 2000 के अंडर में मुझे लगता है कि भाई एक तरह से काफ़ी बढ़िया है। और जैसे मैंने पहले ही बोल दिया भाई 2-3 हज़ार वाली वॉचेज में वैसे जीपीएस मिलता नहीं है, 4-5 हज़ार से शुरू होते हैं। और यहाँ पर इस वॉच में 2000 के अंडर में जीपीएस मिल रहा है इनबिल्ड। तो अगर आप जैसे वॉकिंग पे जाते हो, रनिंग करते हो, साइकिलिंग करते हो और जीपीएस आपके लिए ज़रूरी है, फ़ोन वगैरह नहीं ले जाना चाहते हो, तो अच्छा खासा भाई यहाँ पर जो आपको ऑप्शन मिल रहा है। नहीं तो ज़्यादातर ना फ़ोन का जो जीपीएस है वो यूज़ होता है, यहाँ पर वॉच में इनबिल्ट जीपीएस है। उसके बाद यहाँ पर जो एक्सरसाइज के जो रिकॉर्ड्स रहेंगे वो आप इसके जो वॉच में भी डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो इन्फॉर्मेशन, तो ये सही है, हिस्ट्री वगैरह देख पाओगे। A assistant, S P O two, weather information जैसे हमने ऑलरेडी देखा, message, shutter, player, timer, alarm, stop watch, females के लिए मेंस्ट्रुअल साइकिल ट्रैकिंग का ऑप्शन है, फाइंड फोन, कैलकुलेटर और गेम्स भी दिए हैं कुछ यहाँ पर इनबिल्ट, तो ये सही है टाइम पास के लिए। सेटिंग में जाएंगे तो डिस्प्ले की setting, vibration ring, D N D mode, low power mode, phone enable disable करना हो जिसमें आप मीडिया सेटिंग वगैरह भी जो डिसेबल कर सकते हो अगर फ़ोन में आप म्यूजिक वगैरह नहीं सुनना चाहते। आ, उसके अलावा सिस्टम में रिबूट, रीस्टार्ट, पावर, ये सब ऑप्शन होते हैं। तो ओवरऑल भाई एक Rugged Smartwatch है, तो उस हिसाब से यहाँ पर मैं बोलूँगा कि अच्छे खासे आपको फीचर मिल रहे हैं, लुक वगैरह भी काफ़ी बढ़िया है, मुझे काफ़ी सही लगी। और इनबिल्ट जीपीएस है वो काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है, ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन मुझे अच्छी लगी है, जो स्टेप्स काउंट है, बाकी हार्ट रेट और एस पी ओ टू है उसकी जो एक्यूरेसी है उसको चेक कर लेते हैं। जल्दी से पहन लेता हूँ मैं और आपको भी दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले तो वॉच पहनने के बाद इसकी इन हैंड लुक कुछ ऐसी सी रहती है। ऑब्वियसली रगेड है तो थोड़ी सी बल्कि रहेगी, लेकिन जैसा आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी खासी लग रही है। अगर आपको इस तरह की smart watch पसंद है, कैसी हो जैसी लुक है इसकी। और यहाँ पर इसमें आपको जो रेस्ट टू वाला फीचर मिलता है तो उसको भी चेक कर लेते हैं और देख सकते हो वो यहाँ पर वर्क कर रहा है। बाकी पहनने में मैं बोलूँगा कि काफ़ी कंफर्टेबल smart watch है। थोड़े से जो स्ट्रैप्स हैं मुझे अभी भी हार्ड लग रहे हैं, थोड़े और सॉफ्ट होते तो और अच्छा होता। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर इसके जो हार्ट रेट एस पी ओ उसको भी जल्दी से चेक कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर हार्ट रेट यहाँ पर मेजर करूँगा और इसमें आपको हार्ट रेट के लिए ऑब्वियसली ग्रीन सेंसर मिलता है, तो इस पर मैं यहाँ पर एक ऑक्सीमीटर भी लगा लेता हूँ अपने फिंगर पे, ताकि कंपेयर कर लेंगे कितने यहाँ पर क्लोज रीडिंग रहती है। तो जैसा आप देख सकते हो अभी जो वॉच ने जो रीडिंग दिखानी शुरू कर दी है 86 बीट पर मिनट, और यहाँ पर जो ऑक्सीमीटर है वो दिखा रहा है 88, 90, 89। देख सकते हो भाई बहुत ही क्लोज रीडिंग है दोनों ही में। तो यहाँ पर मुझे जो एक्यूरेसी है हार्ट रेट की वो अच्छी लगी है। उसके अलावा यहाँ पर जो S P O two meter मिलता है, ऑक्सीमीटर है, उससे कंपेयर कर लेंगे इसको भी। और हाँ, जो ऑक्सीमीटर के लिए आपको यहाँ पर जो रेड सेंसर ही मिल रहा है, तो ये अच्छी बात है। नॉर्मली ग्रीन सेंसर दे देते हैं कहीं बजट वॉचेज में।
तो यहाँ पर देखते हैं क्या जो रीडिंग्स रहती हैं। और अभी वैसे वॉच में दिखा रहा है 97 परसेंट और ऑक्सीमीटर में दिखा रहा है इस टाइम पे 98 परसेंट। तो क्लोज है यहाँ पर, ये भी मुझे सही लगे, काफ़ी हद तक मुझे एक्यूरेट लगी, देख सकते हो दोनों में यहाँ पर 98 98 हो गया है। लेकिन भाई हर बार की तरह बोलता हूँ, ये जो वॉचेस है ना मेडिकल इक्विपमेंट नहीं है, तो अगर आप इनको यूज़ करो तो सिर्फ आइडिया लेने के लिए यूज़ करना। लेकिन अच्छी बात है यहाँ पर इस वॉच में आपको जो फॉल्स रीडिंग नहीं मिलती हैं, चाहे हवा में हो चाहे किसी सरफेस पे हो, उसको भी दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर मैं हार्ट रेट पे टैप कर रहा हूँ और अभी देख सकते हो इसने नहीं जो कोई भी रीडिंग शो करी तो देख सकते हो कोई एरर आ गया है। वापस से दोबारा से टैप करता हूँ तो एरर आ जाता है। वापस इसको किसी सरफेस पर रखूँ, वैसे थोड़ी सी ऊपर उठी रहती है वॉच, लेकिन देख सकते हैं यहाँ पर उसमें भी कोई रीडिंग वगैरह आपको शो नहीं करेगा ये। बट मैंने वैसे नोटिस किया है कि कभी कभार ना ये किसी सरफेस पे थोड़ी बहुत रीडिंग देता है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि ये भाई फेक सेंसर है, यहाँ पर यहाँ पर रीडिंग्स आपको एक्यूरेट नहीं मिल रही है। क्योंकि इस तरह की जो रीडिंग्स वगैरह ना मैंने एप्पल वॉच में भी टेस्ट करा है, वहाँ पर भी दे देता है कभी कभी। डिपेंड करता है आपके आसपास की जो लाइट है वो कैसे है, किस तरह से फ्लक्चुएट कर रही है, तो उस हिसाब से ये सेंसर वर्क करते हैं। अगर आपको नहीं पता हो तो थोड़ा सा मेरे को लगता है कि आप गूगल करोगे तो पता लग जाएगा। बट मेरे हिसाब से यहाँ पर जो एक्यूरेसी है, चाहे वो हार्ट रेट की हो, एस पी ओ टू की हो, या फिर जो स्टेप्स काउंट है, मुझे काफ़ी एक्यूरेट लगे। 95% के आसपास मैं एक्यूरेसी बोलूँगा जो मुझे लगता है। आ, बाकी मेडिकल इक्विपमेंट नहीं है तो भाई सिर्फ आइडिया लेने के लिए यूज़ करना, उसके लिए आप मेडिकल इक्विपमेंट यूज़ कर सकते हो अगर आप मतलब इस तरह से यूज़ करना चाहते हो। और आ, बाकी चीज़ों की बात करें तो इस वॉच में आपको यहाँ पर I P sixty seven की रेटिंग मिलती है। तो ये जो है ये स्प्लैश रेजिस्टेंट है, स्वेट रेजिस्टेंट रहेगी। हाँ, पानी वगैरह में ले जाना मैं इसको प्रेफर नहीं करूँगा। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर डस्ट प्रूफ यहाँ पर है, तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप आउटडोर रगेड वगैरह जैसे मतलब एक्टिविटी वगैरह करते हो तो उसमें यहाँ पर ये सर्वाइव कर जाएगी। बाकी ऑब्वियसली एक कॉलिंग smart watch भी है, तो कॉलिंग का फीचर भी टेस्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले कॉल आने पर आ, कुछ इस तरह से नोटिफिकेशन आती है, तो कॉलर का नाम आ रहा है, कॉलर का यहाँ पर आप काट सकते हो, उठा सकते हो, या फिर ये जो वॉच है वाइब्रेट कर रही थी तो मैंने इसको म्यूट पे कर दिया, उठा लेते हैं। और उठाने के बाद भी हमारे पास ऑप्शन रहते हैं, जैसे ये कॉल अपने वॉच पे ट्रांसफ़र कर सकते हो, फ़ोन पे ट्रांसफ़र कर सकते हो, बटन आपको दिया हुआ है, वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो, मैं यहाँ पर काट देता हूँ। बाकी नोटिफिकेशन वाइज एसएमएस नोटिफिकेशन कुछ इस तरह से रहती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों टेक्स्ट का यहाँ पर सपोर्ट है। इमोजी आपको नहीं मिलता है, क्विक रिप्लाई भी आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। बाकी इसकी जो स्पीकर और माइक की क्वालिटी है तो उसको भी टेस्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसका जो स्पीकर का वॉल्यूम है वो मैं आपको सुना देता हूँ।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G plus आप लाइव है।
देखो जैसा आप सुन सकते हो यहाँ पर जो स्पीकर का वॉल्यूम है डिसेंट है, बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है।
प्रीपेड संबंधित जानकारी के लिए।
इंडोर में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन आउटडोर में, क्योंकि ऑब्वियसली एक आउटडोर Rugged Smartwatch है, तो आउटडोर में मुझे लगता है कि यहाँ पर ये थोड़ी सी कम लग सकती है। थोड़े और मेरे को लगता है कि स्पीकर का वॉल्यूम थोड़ा और बेटर होता तो यहाँ पर आराम से कॉल ले पाते, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि डिसेंट यहाँ पर जो स्पीकर की क्वालिटी है, कॉलिंग ले सकते हो आप इस पर।
बाकी अब जो आवाज़ आप सुन रहे हो वो Fire Boltt Expedition के माइक्रोफोन से सुन रहे हो और माइक मुझे लगता है कुछ इस साइड आसपास कहीं होगा। और अगर आप इस तरह से हाथ रखकर बात करते हो तो कुछ ऐसी रहती है माइक की क्वालिटी। अगर कुछ एक्टिविटी कर रहे हो, काम कर रहे हो तो ऐसी रहेगी माइक की क्वालिटी। आपको कैसी लग रही है इसकी माइक की क्वालिटी वो आप नीचे कमेंट करके बता दो।
बाकी इस वॉच में आपको यहाँ पर 300 सौ की बैटरी दी हुई है, अच्छी खासी बैटरी है।
कॉलिंग के साथ यूज़ करते हो तो तीन दिन के आसपास ये वॉच चल जाती है। विदाउट कॉलिंग आराम से यहाँ पर पाँच से छः दिन ये वॉच चल जाएगी। <laughs> एंड ऑब्वियसली भाई एक Rugged smartwatch है तो हमने पहले भी अपने चैनल पर भाई Rugged smart watches का रगेड टेस्ट किया है एक्सट्रीम कंडीशन में। आ, लेकिन ऑब्वियसली बात है भाई बजट जो स्मार्ट वॉचेज रहती हैं बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम कंडीशन में सर्वाइव नहीं कर सकती हैं। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा टेस्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले इस वॉच का हम जो वे साइड से मैं इसको ड्रॉप करूँगा फेस डाउन और देखते हैं भाई ये सर्वाइव करती नहीं करती स्क्रीन वगैरह टूटती है या फिर नहीं। तो सबसे पहले और यहाँ पर ऑब्वियसली बात है, जो वॉच है रगेड है तो काफ़ी अच्छे से सर्वाइव कर गई है। स्क्रीन वगैरह में कोई स्क्रैच नहीं है, कोई ब्रेक नहीं हुई और टच स्क्रीन अच्छे चल रही है। आ, उसके बाद यहाँ पर अब थोड़ा सा मैं और उछाल लेता हूँ, अपनी हाइट से थोड़ा सा और उछालूँगा, कोशिश करेंगे फेस डाउन यहाँ पर नीचे गिरे, देखते हैं। और अब यहाँ पर जैसा देख सकते हो इतनी हाइट पर भी मैंने उछाला है तब भी यहाँ पर किसी तरह से कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरी अच्छे तरीके से स्क्रीन है और जो इसका लिप रेज है वो अच्छा खासा है तो किसी तरह से कोई डैमेज वगैरह नहीं हुआ है, स्क्रैचेस वगैरह नहीं दिख रहे। और जैसे मैंने बोला भाई अगर आपने इसको पहना हुआ है, मैंने वैसे ये ऑरेंज वाली पहनी हुई है, लेकिन अगर आपने इसको पहना हुआ है तो थोड़ा बहुत जैसे दीवार वगैरह पे भी लग जाती है तो तब भी मुझे लगता है कि यहाँ पर किसी तरह से कोई स्क्रैचेस वगैरह या फिर डैमेज का कोई इशू आने वाला नहीं है। आ, मुझे ये चीज़ सही लगी है, थोड़ा सा अच्छा खासा बिल्ड है इसका, थोड़ा बल्की सा है, लेकिन एक और थोड़ा सा हम एक्सट्रीम टेस्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा इसको फेंक के मार के चेक कर लेते हैं, क्योंकि ज़्यादातर हम जब आउटडोर में होते हैं मतलब ऐसे एक्टिविटी वगैरह के हिसाब से, तो थोड़ा सा हो सकता है कभी कभार इस तरह से गिरे, तो मैं एक बार थोड़ा तेज़ फेंक के मारूंगा और देखते हैं सर्वाइव करती है नहीं करती। तो मैंने वैसे काफ़ी तेज़ फेंक के मारा है, लेकिन जैसी इसकी बिल्ड है उसके हिसाब से यहाँ पर ये बहुत ही अच्छे से सर्वाइव कर गई है। और यहाँ पर देख सकते हो टच स्क्रीन वगैरह काम कर रही है, कोई डैमेज नहीं दिख रहा है। वैसे जो कलर में डैमेज नहीं दिखेगा आपको इतना, लेकिन फिर भी आ, मुझे ये काफ़ी सही लगा कि 2000 के प्राइस पॉइंट में इस वॉच में आ, जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है, रगेडनेस है, इसका डिज़ाइन है, उसकी वजह से यहाँ पर आ, मुझे नहीं लगता आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली है। तो ओवरऑल भाई आ, ये एक Rugged smartwatch है fire boltt expedition, और आ, सही में ना मतलब इसकी जो लुक मुझे बहुत ही अच्छी लगी। 2000 के प्राइस पॉइंट में अच्छी दिखने वाली smart watch है, काफ़ी रगेड सी है, थोड़ी बल्कि अगर आपके थिन रिस्ट है तो उसके हिसाब से थोड़ी सी बल्कि लगेगी, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं है, ये अच्छी बात है। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर जो फीचर वगैरह है मुझे लगता है कि वो यहाँ पर दो हज़ार रुपये में काफ़ी अच्छे खासे मिल रहे हैं। स्पेशली यहाँ पर आपको इनबिल्ट GPS मिला है और साथ में यहाँ पर रोटेटिंग क्राउन भी दिया हुआ है, और एक्यूरेसी वाइज में मुझे यहाँ पर ये डिसेंट लगी smart watch. तो एक तरह से 2000 के अंडर में अगर आपको एक Rugged smartwatch चाहिए, डेफिनेटली यहाँ पर मैं बोलूँगा कि आप जो fire boltt expedition है इसे चेकआउट कर सकते हो। आ, कमियों की बात करूँ तो मुझे ज़्यादा कुछ ऐसे कमियाँ लगी नहीं है, सिर्फ अगर इसके स्ट्रैप यहाँ पर रिप्लेसेबल होते तो वो मुझे लगता है कि थोड़ा सा बेटर रहता। तो ओवरऑल ये है fire boltt expedition. दोनों कलर में से आपको कौन सा कलर अच्छा लग रहा है वो आप नीचे कॉमेंट करके बताओ, वॉच कैसी लगी है वो भी आप नीचे कॉमेंट कर दो, और कोई smart watch की वीडियो देखना चाहते हो तो वो भी नीचे सजेशन में दे देना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर देना, और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं इसी तरह के एक और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, और मैं अमन आपको मिलूंगा अगली बार।